Give yourself the same care and attention that you give to others and watch yourself bloom. हम हमेशा इस सोच में रहते हैं कि अपने आसपास के लोगों को कैसे खुश रखें, उन्हें कितना टाइम दे, उन्हें कैसे इंप्रेस करें, और शायद इसी भागदौड़ में हम खुद को समय देना ही भूल जाते हैं। खुद को जो केयर, अटेंशन, टाइम हमें देना चाहिए वो हम दे ही नहीं पाते। और सच बात यही है कि आप किसी और को खुश तभी रख पाएंगे जब आप खुश होंगे। अपने आसपास के लोगों से अगर आप चाहते हैं कि वो आपको पसंद करे, उसके पहले आपको खुद को आपको पसंद करना होगा। पर वो कैसे करे, खुद का ध्यान कैसे रखे, खुद से प्यार कैसे करे? तो मैं आपके साथ पांच ऐसे पॉइंट्स लेके आई हूं जो आपको self care सिखाते हैं। Number one, improve your mental diet. जैसे फिजिकल हेल्थ का ध्यान रखने के लिए हम अच्छा खाना खाते हैं, डाइट पर रहते हैं, योगा करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, जिम ज्वाइन करते हैं, उसी तरह मेंटल हेल्थ के लिए भी तो कुछ करना होगा। आपका मेंटल डाइट कैसा है वैसा ही आपका बिहेवियर होगा। वही तय करेगा कि आपके थॉट्स कैसे होंगे, आपकी हैबिट्स कैसे होंगे, आपका माइंडसेट कैसा होगा। So it's important to understand कि जैसे फिजिकल डाइट के लिए हम जंक फूड नहीं खाते, वैसे ही मेंटल डाइट के लिए हमें junk news, junk gossips, junk media को भी कंज्यूम नहीं करना है। Number two, make your boundaries and don't be ashamed of that. Just because कोई और कुछ कर रहा है, जरूरी नहीं हमें भी वो ही करना है, क्योंकि हम चाहते हैं कि वो पर्टिकुलर ग्रुप या वो पर्टिकुलर लोग हमें एक्सेप्ट करें। हम सब एक नहीं हैं, हमारी सोच एक नहीं है, हमारे सिचुएशंस एक नहीं है, हमारी पसंद एक नहीं है। Everybody is different in their own beautiful ways. इसीलिए हमारी बाउंड्रीज भी एक नहीं हो सकती। जो आपको सही नहीं लगता, आपके प्रिंसिपल्स के अगेंस्ट जाता हुआ लगता है, उस काम को मत करिए। क्योंकि अगर आप ये सोच कर कर रहे हैं कि सामने वाला आपका साथ छोड़ देगा, तो ऐसे लोगों को अपने पास रख के कोई फायदा नहीं जो आपके डिसीजंस को रिस्पेक्ट करना नहीं जानते, आपके नो के पीछे का रीजन जानना नहीं जानते। ऐसे लोगों से दूर रहना ही अच्छा है। So don't be ashamed of your own boundaries, and sometimes saying no can be the best form of self care.
Number three, leave what's left behind. मैंने एक बार बहुत ही सही कोट पढ़ा था, leave your past where it is, behind you. जो चीज ना ही आपके प्रेजेंट से रिलेटेड है और ना ही आपके फ्यूचर से, पर अगर पीछे नहीं छोड़ी गई तो आपके प्रेजेंट और फ्यूचर दोनों को ही खराब करने का पावर रखती है। ऐसे पास्ट को साथ लेके चलने का क्या फायदा? पर हमारा ध्यान कभी इस बात पर जाता ही नहीं। हम हमेशा उसे याद करके सोचते हैं कि कैसे उस एक पास्ट इंसिडेंट ने हमारा उस टाइम का एक्सपीरियंस खराब कर दिया था, पर हम ये देख ही नहीं पाते कि वो प्रेजेंट में भी यही करेगा अगर पीछे नहीं छोड़ा गया तो। अगर एक बार हमारा ध्यान पास्ट से हटकर प्रेजेंट पे आ जाए तो अपने आप ही हम उसे भूलने की कोशिश करेंगे। बस एक बार अपना फोकस पास्ट से प्रेजेंट पे लेके आइए। That's it. Number four, read. There is this quote that actually sums up the whole talk about this topic. There is no friend as loyal as a book. जरूरी नहीं हर वक्त हमें किसी से बात करने का मन करे, हर किसी से कुछ अच्छा सीखने को मिले, पर उस वक्त अगर ये सब आपको कोई दे सकता है तो वो है एक किताब। हर किताब कुछ ना कुछ सिखा के जाती है, आपके लाइफ में वैल्यू ऐड करके जाती है, आपको थोड़ा और समझदार बनाकर जाती है। तो भले ही दिन में दस पेजेस हो या पांच पेजेस हो, पर रोज पढ़े। And trust me, this is going to bring big changes in your life. Number five, talk to yourself every day. Last one but my favourite one. हम हमेशा लोगों से बात करने की कोशिश करते हैं, उनसे एडवाइसेस लेते हैं, अपनी प्रॉब्लम्स बता के सॉल्यूशंस लेते हैं, पर कितनी बार हम शांति से बैठ के खुद से पूछते हैं कि हमें क्या लगता है, हमारी नजर में क्या सही है, क्या गलत है। क्या हम ऐसा करते हैं? शायद ही कुछ लोग होंगे जो कहेंगे हाँ, क्योंकि हम हमेशा दूसरों को ज्यादा बेहतर समझते हैं। खुद की वैल्यू हम खुद ही कम कर देते हैं। बट the truth is, आपको आपसे ज्यादा और कोई नहीं जानता। जितना आप खुद को समझते हैं और कोई नहीं समझता। तो जितनी सही सलाह आप खुद को दे सकते हैं कोई नहीं दे सकता। And I will just end this video with this amazing quote. Talk to yourself once in a day. Otherwise, you may miss meeting an excellent person in this world.